देखो एनिमल्स के अंदर ammonia, urea, uric acid, carbon dioxide, water, ions, ये क्या है, एक्यूमुलेट हो जाते हैं, ठीक है। ये सब क्या है, एक्यूमुलेट हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? तो इसके दो रीजन हो सकते हैं, इनके एक्यूमुलेट होने के दो रीजन हो सकते हैं। एक रीजन है मेटाबॉलिक एक्टिविटीज और दूसरा रीजन है एक्सेस इंजेशन। सिंपल सा थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं हम। देखो जैसे अमोनिया है, यूरिया है, यूरिक एसिड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ये क्या है हमारे लिए एक तरीके से हार्मफुल मटेरियल है, या बोल लो कि वेस्ट मटेरियल है ना, एक तरीके से ये वेस्ट है, तो इनको तो हमें निकालना ही निकालना पड़ेगा ना, निकालना ही निकालना पड़ेगा, इतनी बात क्लियर है। और वाटर है, वाटर हमारे लिए जरूरी है, है ना, आयंस भी हमारे लिए जरूरी है, जैसे सोडियम आयन है, पोटेशियम आयन है और ये फॉस्फेट आयंस है, तो ये हमारे लिए वाटर और आयंस अपने लिए जरूरी है। तो अब आपको पूछना चाहिए कि वाटर और आयंस तो हमारे लिए जरूरी है, तो हम इनको एक्सक्रीशन में क्यों पढ़ रहे हैं? तो सिंपल सी बात है, देखो ये एक लिमिट तक जरूरी है, ऐसा नहीं है कि आप बॉडी में पानी ही पानी भर दो या आयंस ही आयंस भर दो, है ना, ये नॉर्मल से ज्यादा हो जाए तो इनको भी निकालना पड़ेगा। तो सिंपल सा इस चैप्टर में अपन यही पढ़ने वाले हैं कि जो वेस्ट है, वेस्ट है उसको कैसे रिमूव करें, या कोई चीज एक्सेस में हो जाए, नॉर्मल से ज्यादा हो जाए, उसको कैसे रिमूव करें, ठीक है। तो मेनली क्या होता है, देखो मेनली अपने पास जो नाइट्रोजिनस वेस्ट होते हैं ना, जो मेजर नाइट्रोजिनस वेस्ट होते हैं वो कौन से होते हैं, ammonia, urea and uric acid, ठीक है, ammonia, urea and uric acid. देखो सिंपल सी बात है, जो एनिमल्स अमोनिया को एक्सक्रीट करेंगे वो हो जाएंगे अमोनोटेलिक, जो एनिमल्स यूरिया को एक्सक्रीट करेंगे वो हो जाएंगे यूरियोटेलिक, और जो यूरिक एसिड को एक्सक्रीट करेंगे वो हो जाएंगे यूरिकोटेलिक, ठीक है। अब देखो यहां पे एक बेसिक सा हम आइडिया लगा लेते हैं। देखो अमोनिया जो होती है ना, अमोनिया, अमोनिया को रिमूव करने के लिए बहुत सारा पानी चाहिए, और यूरिया को रिमूव करने के लिए अमोनिया से कम पानी चाहिए, और यूरिक एसिड को रिमूव करने के लिए सबसे कम पानी चाहिए। अमोनिया को सबसे ज्यादा पानी चाहिए, फिर उससे कम इसको, फिर सबसे कम चाहिए यूरिक एसिड को रिमूव करने के लिए। तो इसी के बेसिस पे हम थोड़ा सा आइडिया लगा लेंगे कि अमोनोटेलिक एनिमल्स कौन से होंगे जो जनरली क्या है, पानी में पाए जाएंगे। पानी में भी बोलो या फ्रेश वाटर में बोलेंगे तो ज्यादा अच्छी बात रहेगी, है ना। जो पानी में पाए जाएंगे यानी एक्वाटिक, जिसके आगे आ गया ना एक्वाटिक, तो वो ऑटोमेटिकली चला जाएगा अमोनोटेलिक, है ना। एनसीईआरटी की मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूं। अमोनोटेलिक में क्या है, एक्वाटिक एम्फीबियंस, एक्वाटिक इंसेक्ट्स और बोनी फिशेस, ठीक है। अब यूरियोटेलिक में क्या होगा, यूरियोटेलिक में कौन से मैमल्स हैं, मरीन फिश हैं, टेरेस्ट्रियल एम्फीबियन है। देखो फिर से वही ना, टेरेस्ट्रियल मतलब जमीन पे चीजें आ रही हैं, मैमल्स क्या है, जमीन पे है ना, ये जमीन वाली चीजें चल रही है। और मरीन फिश, देखो एक बात यहां पे ध्यान रखो, मरीन मतलब जो सॉल्ट, जो नमकीन पानी में है, है ना, सॉल्टी वाटर में है, मतलब उसके पास पानी की कमी है ना, बाहर सॉल्टी वाटर है, वो पूरा वाटर यूज नहीं हो रहा, उसको पानी की कमी ही हम मान के चल सकते हैं। और यूरिकोटेलिक में क्या है, बिल्कुल कम पानी यूज करना है, बिल्कुल ही कम पानी यूज करना है। रेप्टाइल्स होंगे, बर्ड्स होंगे, इंसेक्ट्स होंगे और स्नेल्स होंगे, ठीक है। इतनी बातें बिल्कुल ही अपनी क्लियर हैं।
देखो ये हमारे पास किडनी है, ये हमारे पास एक किडनी है और ये हमारे पास दूसरी किडनी है। अपने पास दो किडनी होती है, एक लेफ्ट एक राइट, ठीक है। अपने पास दो किडनी प्रेजेंट होती है। अब हर किडनी से क्या है, ऐसे एक पाइप से निकलेगी, हर किडनी से ऐसे पाइप निकलेगी, तो इससे भी निकलेगी, सिंपल सी बात है, एक से निकलेगी तो दोनों से निकलेगी। अब ये पाइप, ये पाइप सी आई ये कहाँ ओपन हो जाएंगी, ये एक टैंक में ओपन हो जाएंगी। ये पाइप जो आई ये टैंक में ओपन हो जाएंगी और टैंक की हमने नीचे क्या बना दी, ओपनिंग बना दी, ठीक है। अब देखते हैं, देखो ये हमने क्या किया, ये अपने पास क्या थी, ये अपने पास थी क्या, किडनी, और किडनी का नंबर कितना है, दो, ठीक है। और ये जो पाइप नीचे आई ये अपने पास क्या थी, ये थे अपने क्या, यूरिटर, ये थे अपने यूरिटर्स, है ना, दो हैं, और कितना इनका नंबर है, दो, ठीक है। अब ये जो टैंक लाइक स्ट्रक्चर अपने पास बनी, ये क्या बनी, यूरिनरी ब्लैडर। ये यूरिनरी ब्लैडर जो कितना है, एक है। और ये क्या स्ट्रक्चर बनी, जो ओपनिंग आगे ओपनिंग बनेगी, ये क्या बनेगी, यूरेथ्रा, जिसका नंबर है एक, ठीक है। अब एनसीईआरटी की मैं लाइन आपको बोलने जा रहा हूं कि दो किडनी प्लस दो यूरिटर प्लस एक यूरिनरी ब्लैडर प्लस एक यूरिथ्रा को मिला के हम क्या बोल देते हैं, ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम। इनको मिला के हम क्या बोलते हैं, ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम, ठीक है। इतनी बातें बिल्कुल क्लियर है। अब किडनी के बारे में कुछ बातें लिखी हुई है एनसीईआरटी में जो हम बिल्कुल क्लियर कर देंगे। किडनी का कलर लिखा हुआ है कैसा, रेडिश ब्राउन। किडनी का कलर लिखा हुआ है कैसा, रेडिश ब्राउन, ये पहली बात होगी, ठीक है। और किडनी का लेवल लिखा हुआ है कि किडनी कहाँ प्रेजेंट होती है, किडनी कहाँ प्रेजेंट होती है, अब्डोमिनल कैविटी में होती है। कॉमन सेंस की बात है, अब्डोमिनल कैविटी। और लेवल लिखा हुआ है अब्डोमिनल कैविटी में भी लेवल अगर पूछ लिया जाए तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है लास्ट थोरेसिक और थर्ड लंबर, लास्ट थोरेसिक और थर्ड लंबर वर्टिब्रा के लेवल पे ये प्रेजेंट होती है। इतनी बात है, ये एनसीईआरटी में लिखी हुई है, बिल्कुल ही क्लियर है। और किडनी की डायमेंशन लिखी हुई है, क्या क्या दी हुई है, लेंथ दी हुई है, विड्थ दी हुई है और क्या थिकनेस दी हुई है। और किडनी का वेट भी एनसीईआरटी में दिया गया है, ठीक है। लेंथ कितनी दी हुई है, 10 से 12 सेंटीमीटर, लेंथ है 10 से 12 सेंटीमीटर। विड्थ अपनी एनसीईआरटी में दी हुई है 5 से 7 सेंटीमीटर, ठीक है। और थिकनेस अपनी एनसीईआरटी में दी हुई है कितनी, 2 से 3 सेंटीमीटर। और वेट अपनी एनसीईआरटी में कितना दिया हुआ है, 120 से 120 से 170 ग्राम, 120 से 170 ग्राम तक किडनी का वेट दिया हुआ है, ठीक है। इतनी बातें क्लियर है। अब कुछ कॉमन सेंस की बातें मैं आपको बिल्कुल क्लियर करा दूं कि किडनी के बाहर ऐसे एक कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर, ऐसे कैप्सूल प्रेजेंट होता है, कैप्सूल, ठीक है। सिंपल सी बात है, इसके बाहर है तो इसके बाहर भी होगा, ऑटोमेटिक सी बात है। तो ये बाहर क्या होता है, कैप्सूल, एक कैप्सूल प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये क्या करेगा, सिंपल सी बात है, कैप्सूल है, ये क्या करेगा, प्रोटेक्शन करेगा, ये क्या करेगा, प्रोटेक्शन करेगा, है। अब देखो किडनी के यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, किडनी के यहाँ पे एक तरीके से किडनी का दरवाजा आप इसको बोल सकते हो, ये किडनी का दरवाजा प्रेजेंट होता है, है ना। और इस दरवाजे को हम क्या बोलते हैं, हाइलम बोलते हैं। इस दरवाजे को हम बोलते हैं हाइलम। मैं इसको दरवाजा इसलिए बोल रहा हूँ कि किडनी में जो भी चीज़ एंट्री लेगी ना, जैसे यूरिटर किडनी में एंट्री लेगा या ब्लड वेसल किडनी में एंट्री ले रही है, या नर्व्स बोल लो किडनी में एंट्री ले रही है, किसके थ्रू लेंगी, हाइलम के थ्रू लेंगी, हाइलम के थ्रू। इतनी बातें अपनी क्लियर हो रही है, ठीक है। अब हाइलम के अंदर जब हम झांक के देखते हैं, हाइलम के अंदर जब हम झांक के देखते हैं अपने को क्या मिलता है, अपने को एक फनल शेप स्ट्रक्चर मिलता है। देखो ये मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, अपने को ये मिली फनल शेप स्ट्रक्चर, इसको हम क्या बोल देंगे, पेल्विस बोल देंगे, इसको हम बोल देंगे पेल्विस या रीनल पेल्विस, इसको बोल दो, ज़्यादा अच्छी बात है क्योंकि रीनल मतलब किडनी पढ़ रहे हैं और ये पेल्विस, ठीक है, ये फनल शेप स्ट्रक्चर। अब ये फनल शेप स्ट्रक्चर जो है आगे प्रोजेक्ट हो जाती है, ऐसे आगे ऐसे प्रोजेक्ट हो रही है, ये फनल शेप स्ट्रक्चर आगे ऐसे प्रोजेक्ट हो रही है, ये आगे ऐसे प्रोजेक्ट हो रही है, ठीक है। अब ये आगे प्रोजेक्ट किस में हो रही है, प्रोजेक्ट किस में हो रही है, इनको मैं क्या बोल दूंगा, इनको मैं बोल दूंगा कैलाइसिस, इनको मैं बोल दूंगा कैलाइसिस बोल दूंगा, इनको मैं बोल दूंगा कैलाइसिस, ठीक है। अब कैलाइसिस के आगे क्या होगा, यहाँ मेड्यूला प्रेजेंट होते हैं, पिरामिड, मेड्यूलरी पिरामिड्स प्रेजेंट होते हैं, ये मेड्यूलरी पिरामिड्स, ये मेड्यूलरी पिरामिड, ये मेड्यूलरी पिरामिड, ये मेड्यूलरी पिरामिड, ठीक है। अब बिल्कुल फ्लो को समझो, यहाँ पे क्या था, अपनी नोच लाइक स्ट्रक्चर थी जो जिसको हमने दरवाजा बोला था किडनी का, जो थी हाइलम। हाइलम के आगे ये जो स्पेस है, जो फनल शेप स्ट्रक्चर, ये क्या है, पेल्विस है, रीनल पेल्विस। और पेल्विस आगे किसमें प्रोजेक्ट हो गया, अपने कैलाइसिस में, और कैलाइसिस से आगे क्या बनते हैं फिर अपने मेड्यूलरी पिरामिड, ठीक है। अब देखो किडनी को हमने यहाँ पे सीधा सीधा दो पार्ट में, किडनी के अंदर जो भी है उसको सीधा सीधा दो पार्ट में डिवाइड कर दिया। पहला पार्ट कौन सा होगा, जो ये खाली स्पेस है, पहला पार्ट कौन सा होगा, जो ये किडनी में खाली स्पेस पड़ा है, इसको हम क्या बोल देंगे, कोर्टेक्स बोल देंगे, कोर्टेक्स है ना, बाहर है, बाहर वाली साइड है तो इसको हम कोर्टेक्स बोल देंगे, ठीक है। और, और दूसरा पार्ट कौन सा होगा, जिस पार्ट में ये अपने मेड्यूलरी पिरामिड प्रेजेंट है, मेड्यूलरी पिरामिड प्रेजेंट है, मेड्यूला, ये क्या हो जाएगा, मेड्यूला, है ना, इसलिए हम इसको बोल रहे हैं मेड्यूलरी पिरामिड। ये जिस जिस एरिया में ये पिरामिड्स प्रेजेंट है उस एरिया को हमने बोल दिया मेड्यूला, और बाहर जो खाली स्पेस है उसको हमने बोल दिया कोर्टेक्स, ठीक है। अब आपका एक क्वेश्चन होना चाहिए कि इन पिरामिड्स के बीच जो ये खाली स्पेस बचा, बीच में जो ये खाली स्पेस बचा, इसको हम क्या बोलेंगे, तो सिंपली ये कोर्टेक्स का ही पार्ट है। देखो खाली स्पेस मतलब कोर्टेक्स, सिंपल सी बात है, बट बट ये पिरामिड के बीच में प्रेजेंट है तो ये थोड़ा खास होता है ना, थोड़ा खास होता है, इसका नाम भी अलग ही होता है, इसका नाम भी खास होता है, ठीक है। इसका नाम क्या है, renal column of, renal column of Bertini, इसका नाम है renal column of Bertini. Renal column of Bertini simply क्या है कि ये कोर्टेक्स का ही पार्ट है, बट बट ये मेड्यूला के बीच में प्रेजेंट है, ठीक है। ये अपना किडनी का बेसिक बेसिक एनसीईआरटी में पूरा दिया हुआ है, पूरी एनसीईआरटी ही हमने कवर की है, ठीक है। अब किडनी में करना क्या है, देखो बेसिक बेसिक अपना मकसद देखो क्या है। सिंपली मान लो ये अपना हार्ट है, ये अपना हार्ट है, दिल है, ठीक है। दिल क्या करेगा, हार्ट क्या करेगा, ब्लड को पंप करेगा। हार्ट से क्या निकलेंगी, आर्टरी निकलेगी, सिंपल सी बात है। आर्टरी, अब कोई आर्टरी किडनी को जाएगी, कोई लंग्स को जाएगी, कोई हाथों में जाएगी, कोई ब्रेन को जाएगी, कोई पैरों को जाएगी, क्योंकि पूरी बॉडी को सप्लाई ब्लड कौन कर रहा है, हार्ट कर रहा है। तो ऐसी ही एक आर्टरी आएगी किसमें, किडनी की तरफ आएगी, है ना, किडनी की तरफ आएगी, तो इसलिए हमने उसको बोल दिया रीनल आर्टरी। रीनल मतलब किडनी, आर्टरी मतलब हार्ट से वो निकल रही है, सिंपल सी बात। तो किडनी की तरफ आएगी, क्यों आएगी, क्योंकि आपने सुना होगा कि किडनी क्या करती है, किडनी का फंक्शन क्या होता है, वेस्ट को रिमूव करना, मतलब ब्लड को प्योरीफाई करना, ब्लड को फिल्टर करना। तो यहां से ब्लड आ रहा है किडनी के पास, किस लिए, फिल्टर होने के लिए, है ना। किडनी में क्या होना है, सिंपली जो ब्लड आएगा हमें उसकी फिल्ट्रेशन करनी है, और जो वेस्ट मटेरियल निकलेगा उसको हम क्या करेंगे, यहां से बाहर निकाल देंगे, है ना। ब्लड आया, ब्लड को हमने फिल्टर किया, फिल्टर होके जो वेस्ट प्रोडक्ट निकला उसको हमने यहाँ से बाहर निकाल दिया, ठीक है। ये बेसिक सा अपना मकसद है, है ना, पूरा मकसद को हम बैकग्राउंड में लगा के चलेंगे, ठीक है। अब हम क्या पढ़ने वाले हैं, अब हम इसके बाद करने वाले हैं नेफ्रॉन। नेफ्रॉन की स्ट्रक्चर देखेंगे, नेफ्रॉन का फंक्शन देखेंगे, ठीक है। पहली चीज़ें मैं यहाँ पे बिल्कुल आपको बिल्कुल बेसिक सी बता दूं कि नेफ्रॉन क्या होती है, functional unit of kidney. Nephron क्या होती है, फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी। और एक किडनी के पास, एक किडनी के पास नियरली क्या है, वन मिलियन तक नेफ्रॉन होते हैं लगभग, ठीक है। नेफ्रॉन क्या है, फंक्शनल यूनिट ऑफ किडनी है और एक किडनी के पास वन मिलियन तक नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं कि नेफ्रॉन क्या होता है, कैसा होता है, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक है। अब डिटेल में देखते हैं थोड़ा। अब हम करने वाले हैं नेफ्रॉन, अब हम करने वाले हैं नेफ्रॉन, ठीक है। और इसी डायग्राम से मैं आपका पूरा नेफ्रॉन कवर करा दूंगा, ठीक है। ये अपना क्या है, एक नेफ्रॉन है, ये पूरा अपना क्या है, एक नेफ्रॉन है। अब नेफ्रॉन के अंदर सिर्फ सिर्फ दो ही चीजें होती है, एक होता है ग्लोमेरुलस, एक होता है ग्लोमेरुलस, और दूसरा कौन सा होता है, दूसरा होता है रीनल ट्यूब्यूल, है ना। ग्लोमेरुलस क्या है, ये गुच्छा सा आपको दिख रहा है, और रीनल ट्यूब्यूल क्या है, देखो सिंपली ये जो येलो येलो वाला पार्ट जो इसमें आपको दिख रहा है वो लगभग अपना क्या है, ये येलो वाला पार्ट लगभग अपना क्या है, रीनल ट्यूब्यूल है, ठीक है। अब एक एक चीज को यहां पे समझेंगे, एक एक चीज को देखो। मैंने क्या बोला था कि किडनी के अंदर क्या आएगा, हार्ट से क्या आएगी, आर्टरी आएगी ब्लड लेके। क्यों आएगी, क्योंकि अपने को ब्लड को फिल्टर करना है। क्यों फिल्टर करना है, क्योंकि अपने को उसमें से इंप्योरिटीज निकालनी है, वेस्ट मटेरियल निकालना है, ठीक है। अब देखो यहां से जो आर्टरी आई, यहां से बहुत, अब आर्टरी तो बहुत बड़ी आएगी ना, वो छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। क्यों हो जाएगी, क्योंकि एक ही नेफ्रॉन थोड़ी है, यहाँ पे तो वन मिलियन नेफ्रॉन है, वन मिलियन है ना। तो वो आर्टरी बहुत छोटी छोटी कैपिलरीज में डिवाइड हो जाएगी, बहुत छोटी छोटी आर्टरीज में, बिल्कुल छोटी छोटी में, ठीक है। तो यहाँ जो एक नेफ्रॉन पे पहुंची उसको हम क्या बोल रहे हैं, अफरेंट आर्टरियोल, जो ब्लड लेके आई है, यहां से ये ब्लड लेके आई है किसके पास, इसके रीनल ट्यूब्यूल के पास, ठीक है। अब इसको हम बोल रहे हैं अफरेंट आर्टरियोल। अब ये अफरेंट आर्टरियोल ने यहां पे क्या बना दिया, एक तरीके का गुच्छा सा बना दिया। अफरेंट आर्टरियोल ने आके यहां पे एक तरीके का गुच्छा सा बना दिया और ये गुच्छा बना के ये यहां से निकल गई, ये यहां से निकल गई, है ना। अफरेंट आई और यहां से जो निकली उसको हमने बोल दिया ईफरेंट आर्टरियोल। ईफरेंट, देखो A for afferent, A for आना, जो आती है, ए फॉर आना मतलब जो आती है वो है अफरेंट, ठीक। और जो ये गुच्छा सा बनाया ना अफरेंट आर्टरियोल ने, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलस, इसको हम बोलते हैं ग्लोमेरुलस। अब ये गुच्छा सा क्यों बना, सिंपली हमें क्या करनी है, यहां फिल्ट्रेशन करनी है, यहां फिल्ट्रेशन हो जाएगी और ऐसे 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 वेस्ट प्रोडक्ट बाहर निकल जाएगा, ठीक है। अब फिल्ट्रेशन कहां होगी, यहां पे एक कैप्सूल प्रेजेंट है जिसका नाम है बोमन्स कैप्सूल। देखो इसने ऐसे इसको कैसे कवर सा कर रखा है, कवर क्यों कर रखा है, क्योंकि इसमें से क्या होगा, अब ये ब्लड फिल्टर होना है, ब्लड फिल्टर होना है, ठीक है। तो ये जो बोमन्स कैप्सूल अपना स्टार्ट हुआ, ये क्या स्टार्ट हो गया, अपना रीनल ट्यूब्यूल स्टार्ट हो गया। मैंने बोला था ना कि नेफ्रॉन में क्या होता है, दो ही पार्ट होते हैं, एक ग्लोमेरुलस और दूसरा ये येलो वाला क्या है, पूरा अपना रीनल ट्यूब्यूल है। बोमन कैप्सूल रीनल ट्यूब्यूल का यहां पहला पार्ट है। अब ये रीनल ट्यूब्यूल बोमन कैप्सूल से जब आगे बढ़ा तो अपना क्या आएगा, अपना आएगा पीसीटी यानी प्रॉक्सिमल, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये अपना पीसीटी।
आया। अब पीसीटी से आगे जब बढ़े तो hair pin, hair pin like ये स्ट्रक्चर आई अपनी, ये स्ट्रक्चर, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लूप ऑफ हेनले, इसको हम बोलते हैं लूप ऑफ हेनले। मैं ये येलो पोर्शन की बात कर रहा हूं। और लूप ऑफ हेनले में भी देखो ये नीचे उतरे तो डिसेंडिंग लिम्ब और ये ऊपर गए तो क्या है, असेंडिंग लिम्ब। ये लूप ऑफ हेनले अपना यहां पे खत्म हो गया। अब लूप ऑफ हेनले के बाद क्या है, एक कोइल्ड स्ट्रक्चर आई, एक कोइल्ड स्ट्रक्चर आई जिसको हम बोलते हैं डीसीटी यानी डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। अब डीसीटी किस में ओपन हो जाएगी, एक डक्ट में ओपन हो जाएगी जिसका नाम है कलेक्टिंग डक्ट, ठीक है। अब देखो ये हमने एक नेफ्रॉन की की कि एक नेफ्रॉन की क्या ओपन हो रही है यहाँ पे कलेक्टिंग डक्ट में, बस बहुत सारे ऐसे ऐसे बहुत सारे नेफ्रॉन की जो डीसीटी है वो किस में ओपन होती है, अपने कलेक्टिंग डक्ट में। देखो ये एक यहाँ से आ जाएगी, मान लो एक यहाँ से आ जाएगी, बहुत सारी ओपन होती है। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर थी। मैंने क्या बोला था कि नेफ्रॉन के अंदर दो चीजें होती हैं, एक ग्लोमेरुलस और एक रीनल ट्यूब्यूल। तो, तो इसमें से अगर हमें बताना हो कि नेफ्रॉन कौन सा है तो अफरेंट आर्टेरियोल नेफ्रॉन का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं है और इफरेंट भी नहीं है, ठीक है। यहां से ये अपना ग्लोमेरुलस प्लस ये जो येलो वाला पार्ट है ये अपना नेफ्रॉन में आ जाएगा, ठीक है। और बिल्कुल क्लियर बोलो तो यहां तक ही मान के चलो इसको, यहां तक है ना, एक नेफ्रॉन का हिस्सा तो डीसीटी तक मान के चलो, ठीक है। अब एक चीज आती है, ये वासा रेक्टा क्या है। देखो यहां से जो ये इफरेंट निकली थी ना, इफरेंट यहां से निकल गई थी। अब ये इफरेंट ने क्या किया, रीनल ट्यूब्यूल के अराउंड, रीनल ट्यूब्यूल के अराउंड क्या किया, कैपिलरीज का नेटवर्क बना दिया, है ना, ये कैपिलरीज का नेटवर्क बना दिया, जिसको हम क्या बोल रहे हैं, वासा रेक्टा बोल रहे हैं, जिसको हम बोल रहे हैं वासा रेक्टा। अब इसका काम क्या है, ये काउंटर करंट मैकेनिज्म में अपने को अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक और मैं बात बोल दूं कि glomerulus plus Bowman capsule, glomerulus plus ये बोमन कैप्सूल को मिला के क्या हम बोल देते हैं, मालफीजियन बॉडी या रीनल कॉर्पस्कल। एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि ग्लोमेरुलस प्लस बोमन कैप्सूल को मिला के हम क्या टर्म यूज कर सकते हैं, मालफीजियन बॉडी या रीनल कॉर्पस्कल, ठीक है। ये अपना बेसिक क्या था, ये अपना नेफ्रॉन यहां पे क्लियर है। अब हम इसके बाद क्या करने वाले हैं, अब करेंगे यूरिन फॉर्मेशन, ठीक है। और यहां पे एक और मैं आपको जरूरी बात बता दूं कि नेफ्रॉन हमारे पास दो टाइप के हो सकते हैं, एक होता है कॉर्टिकल नेफ्रॉन और एक होता है क्या, जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन। वो किस बेस पे होता है, देखो हमने क्या किए थे, हमने मेडुलरी पिरामिड्स किए थे, हमने किए थे पिरामिड्स, है ना, मैंने डायग्राम में आपको दिखाया था पिरामिड्स कैसे होते हैं। तो सिंपल सी बात है, अगर ये लूप ऑफ हेनले, अगर ये लूप ऑफ हेनले थोड़ा बहुत उस पिरामिड में जाए, उस पिरामिड में जाए तो क्या हो जाएगा, कॉर्टिकल नेफ्रॉन उसको हम बोल देंगे ना। मैक्सिमम जो नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं वो कॉर्टिकल ही होते हैं। और, और अगर, अगर ये जो लूप ऑफ हेनले है ये डीप, डीपली उसमें जाए, मेड्यूला रीजन में, पिरामिड में जाए, डीप, पूरा डीप जाए, तो उसको क्या बोल देंगे हम, जक्स्टा मेडुलरी नेफ्रॉन बोल देंगे, ठीक है। इतनी सिंपल सी बात है। अब हम कहां बढ़ते हैं, यूरिन फॉर्मेशन की तरफ आगे बढ़ रहे हैं।
अब नेक्स्ट अपना टॉपिक है यूरिन फॉर्मेशन, ठीक है। यूरिन फॉर्मेशन, तो यूरिन फॉर्मेशन में अपने तीन स्टेप हैं। तीन स्टेप कौन से कौन से हैं? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, रीअब्जॉर्प्शन और ट्यूबुलर सिक्रीशन, ठीक है। Ultra filtration, reabsorption and tubular secretion. अब बारी बारी से इन पे बात कर लेते हैं। सबसे पहले क्या है? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। अब देखो ये स्ट्रक्चर हम नेफ्रॉन की ऑलरेडी कर चुके हैं, ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। हमने क्या किया था कि इधर से कोई ब्लड वेसल आएगी ना, इधर से ब्लड वेसल आई, क्या लेके, ब्लड लेके आई, और उस ब्लड का हमें क्या करना है, फिल्टरेशन करना है ना, उस ब्लड का हमें करना है फिल्ट्रेशन। तो इधर से वो ब्लड लेके आई है ना, ये क्या हमने नाम दिया था, अफरेंट आर्टेरियोल। फिर इसने आगे जाके क्या कर दिया, एक गुच्छा सा बना दिया, ये कैपिलरीज का गुच्छा सा बन गया, और इस कैपिलरीज के गुच्छे को हमने क्या नाम दिया था, ग्लोमेरुलस नाम दिया था, ग्लोमेरुलस, ठीक है। और ये फिर इधर इधर क्या होना है, अपना ब्लड फिल्टर होना है, ऐसे ब्लड फिल्टर होना है, फिर ऐसे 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 अपना यूरिन बाहर निकल जाएगा। फिल्टर मतलब जो इंप्योरिटीज है वो यहाँ पे निकल जाएंगी और जो अच्छा अच्छा ब्लड का पार्ट है वो यहाँ से वापस चला जाएगा। बिल्कुल ठीक बात है, ठीक है। अब ये हमने क्या किया था, ग्लोमेरुलस, और ये अपना क्या है, ये अपना है क्या, बोमन्स कैप्सूल, और ये है अपना क्या है, पीसीटी, ये लूप ऑफ हेनले, और ये क्या है, डीसीटी। इतनी बातें क्लियर। बट हमें यहाँ पे फालतू कुछ काम नहीं है, अपना काम सिर्फ इतना सा है, अपना काम सिर्फ इतना सा है कि जहां से ब्लड, जहां से ब्लड यहां से निकल के यहां कैसे फिल्टर होगा, है ना। तो कौन सी चीजें यूज हो रही है, एक तो अपनी ये ब्लड वेसल यूज हो रही है, ये वाली ब्लड वेसल यूज हो रही है, और एक ये बीच में जो भी होगा वो यूज हो रहा है, और क्या यूज हो रहा है, ये बोमन्स कैप्सूल की एपिथेलियम यूज हो रही है, ठीक है। यहां पे ध्यान दो, तीन चीजें यूज हो रही है। एक तो ब्लड वेसल की लाइनिंग यूज हो रही है ना, ब्लड ऐसे फिल्टर होगा ना कि ब्लड वेसल से फिर इस स्पेस में आएगा और इस स्पेस से फिर इसके अंदर जाएगा। तो एक तो ब्लड वेसल की लाइनिंग यूज हो रही है, एक बीच वाली लाइनिंग यूज हो रही है, और एक बोमन्स कैप्सूल की एपिथेलियम यूज हो रही है, ठीक है। तो बिल्कुल हम समझ चुके हैं बेसिक आइडिया लिए। और अब अब क्या होगा, देखो मैंने इसी चीज को यहां पे जूम कर दिया, कौन सी चीज को, इस चीज को मैंने क्या कर दिया है, जूम कर दिया, जूम कर दिया। ये रेड वाली मैंने क्या बना दी, अपनी यहां पे बना दी क्या है, ब्लड वेसल बना दी, और ये बीच वाला स्पेस क्या है, ये अपना क्या है, बेसमेंट मेम्ब्रेन बन जाएगी। और ये ये जो लेयर है ना एपिथेलियम किसकी, बोमन्स कैप्सूल की, ये मैंने ये ब्लू कलर में बनाई है, ठीक है। ये अपनी क्या है, एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल, और बीच में क्या है, बेसमेंट मेम्ब्रेन, और यहां पे क्या थी, एपिथेलियम ऑफ बोमन्स कैप्सूल, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अब यहां से मान लो ब्लड आया है ना, ये ब्लड आया और यहां पे फिल्टर होना है, ठीक है, ब्लड आया और यहां पे फिल्टर होके उसको ऐसे जाना है, ठीक है। और यहां पे एक ध्यान रखेंगे कि जो बोमन्स कैप्सूल की एपिथेलियम होती है वो स्लिट मेम्ब्रेन होती है, स्लिट मेम्ब्रेन, उसमें सेल्स कौन सी होती है, पोडोसाइट्स होते हैं। देखो ये एक पोडोसाइट है, ये एक पोडोसाइट है, ये एक पोडोसाइट है, पोडोसाइट पोडोसाइट, ठीक है। और इन पोडोसाइट्स के बीच में क्या प्रेजेंट होते हैं, पोर्स प्रेजेंट होते हैं, स्लिट या पोर्स इनके बीच में प्रेजेंट होते हैं। तो इन स्लिट्स की वजह से, इन पोर्स की वजह से ही इसको हम बोलते हैं क्या, स्लिट मेम्ब्रेन बोलते हैं, स्लिट मेम्ब्रेन, है ना। सिंपली ये आ, क्या है, फिल्ट्रेशन में हेल्प करेगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अपने पास ब्लड है, है ना। अब यहाँ से इसको ऐसे फिल्टर होना है, यहाँ पे अपने पास ब्लड है, ब्लड में यहाँ पे क्या है, ब्लड वेसल में तो सब कुछ होगा ना, प्लाज्मा भी होगा, आरबीसी भी होगी, डब्ल्यूबीसी होगी, प्लेटलेट्स भी होगी ना, सब कुछ होगा। अब प्लाज्मा भी होगा प्लस, या मैं बोल दूं कि बहुत अच्छा बात रहेगी कि प्लाज्मा प्लस ब्लड सेल्स इसके अंदर है। अब यहां से, अब यहां से जब ये ऐसे फिल्टर होगा तो क्या होगा, ब्लड सेल, ब्लड सेल इसको पास नहीं कर पाएंगी, है ना। जो ब्लड सेल है अपनी आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट है, वो एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल को पास नहीं कर पाएंगी। मतलब बेसमेंट मेम्ब्रेन में सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा आएगा। इतनी बातें अपने को क्लियर है। अब बेसमेंट मेम्ब्रेन से चीजें कहां जाएंगी, एपिथेलियम ऑफ बोमन्स कैप्सूल की तरफ। तो बेसमेंट मेम्ब्रेन यहां अपने पास किसको रोक लेगी, प्लाज्मा प्रोटीन को रोक लेगी। बेसमेंट मेम्ब्रेन यहां देखो फिल्टर होके क्या आया, प्लाज्मा आया। अब बेसमेंट मेम्ब्रेन ने किसको रोक लिया, प्लाज्मा प्रोटीन्स को रोक लिया। अब आगे जो जाएगा, आगे जो प्लाज्मा जाएगा उसमें प्लाज्मा प्रोटीन्स नहीं होंगे, उसमें प्लाज्मा प्रोटीन्स नहीं होंगे, ठीक है। अब अब बारी आती है इससे फिल्टर होगी, अब इससे फिल्टर होगी और फिर अंदर जाएगी पूरे ट्यूब्यूल में। अब ये किसको रोकेगा, एपिथेलियम ऑफ बोमन्स कैप्सूल किसको रोकती है, बाकी के जितने भी प्रोटीन अब बचे प्लाज्मा में ये उनको रोक लेगी, बाकी के जितने भी प्रोटीन बचे ये उनको रोक लेगी, है ना। और जो अब बाहर निकलेगा, अब जो यहाँ पे फिल्टर हो गया उसको हम क्या बोल देंगे, उसको हम बोल देंगे फिल्ट्रेट, है ना, फिल्ट्रेट। और फिल्ट्रेट में क्या होगा, प्लाज्मा माइनस प्रोटीन, मतलब ऐसा प्लाज्मा जिसमें एक भी प्रोटीन ना हो, है ना। इसको हम थोड़ा सा फिर से रिवाइज करते हैं। देखो एंडोथीलियम ऑफ ब्लड वेसल में ए, क्या रुका, क्या अपने पास रुका, ब्लड सेल्स यहां पे रुक गई और प्लाज्मा यहां इसने रोक दिया, है ना। प्लाज्मा को इसने फिल्टर होने दिया बट ब्लड सेल यहां पे रुक गई। और बेसमेंट मेम्ब्रेन ने फिर क्या किया, उस प्लाज्मा में से, उस प्लाज्मा में से प्लाज्मा प्रोटीन को आगे फिल्टर नहीं होने दिया, है ना। देखो हर एक चीज एक एक चीज रोक गया, इसने क्या रोका, ब्लड सेल्स को रोक दिया। बेसमेंट मेम्ब्रेन ने क्या रोका, प्लाज्मा प्रोटीन्स को रोक दिया। एपिथेलियम ऑफ बोमन कैप्सूल ने क्या रोका, जितने भी बाकी प्रोटीन बचे थे सबको रोक दिया। तो जो यहां पे चीज पहुंचेगी अपना फिल्ट्रेट बनेगा, फिल्ट्रेट में क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा होगा, वो भी बिना किसी प्रोटीन के, बिना किसी प्रोटीन के, ठीक है। और अब ये फ्लो समझते हैं, देखो ये फ्लो समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है सब कुछ, बिल्कुल दिया हुआ है सारा, ठीक है। देखो कार्डियक आउटपुट हमारी होती है कितनी, पांच लीटर होती है। कार्डियक आउटपुट मैंने उस चैप्टर में भी बताया था क्या होती है, सिंपली क्या होती है कि एक मिनट में अपना वेंट्रिकल, एक मिनट में अपना वेंट्रिकल बॉडी को जो ब्लड पंप कर रहा है, एक मिनट में कितना पंप करता है, पांच लीटर पंप करता है। अब पांच लीटर तो टोटल पंप करता है ना, अब ये पांच लीटर ब्लड ब्रेन में भी जाएगा, अपने हाथों में भी जाएगा, अपने पैरों में भी जाएगा, लीवर में भी जाएगा, इंटेस्टाइन में जाएगा, हर जगह जाएगा। तो किडनी के हिस्से कितना आया, है ना। देखो हर ऑर्गन के हिस्से से थोड़ा थोड़ा ब्लड आएगा ना, तो किडनी के हिस्से कितना आता है, ट्वेंटी परसेंट आता है, कितना, एक लीटर, मतलब पांच लीटर में से सिर्फ एक लीटर ही किडनी तक पहुंचेगा। देखो किडनी का मतलब रीनल, मतलब इसको बोल देंगे हम रीनल ब्लड फ्लो, मतलब कितना ब्लड किडनी पे पहुंच रहा है, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, हमें पता है कि ब्लड में जो पचपन परसेंट क्या होती है, प्लाज्मा होती है। ब्लड के अंदर पचपन परसेंट होती है प्लाज्मा। तो सिंपल सी बात है, यहाँ फिल्टर क्या होना था, सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा को फिल्टर होना था, सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा को ही फिल्टर होना था, है ना। ब्लड सेल्स का तो अपना कोई काम ही नहीं है। तो 55% प्लाज्मा देख लेते हैं कितनी पहुंची, है ना, किडनी में प्लाज्मा कितनी पहुंची, इसका 55% अप्रोक्सीमेटली 625 ml लगा लो, है ना। ये अपना आ गया रीनल प्लाज्मा फ्लो की किडनी पे प्लाज्मा कितनी पहुंची। अब प्लाज्मा पहुंची तो इतनी, पर सारी थोड़ी फिल्टर होगी, सारी नहीं होगी ना। देखो बेसमेंट मेम्ब्रेन भी कुछ रोक लेगी, एपिथेलियम ऑफ बोमन कैप्सूल ने भी रोक लिया, है ना, रोक लिया। कितनी फिल्टर होगी, सिर्फ और सिर्फ टोटल की जितनी पहुंची, टोटल की कितनी फिल्टर होगी, 20% फिल्टर होगी। 20%, 20% क्या है हमारे पास यहाँ पे पहुंची है कितनी, इसका 25, 20% कितना हो जाएगा, 125 ml हो जाएगा, ठीक है, 125 ml। अब जो यहाँ पे पहुंचा ना अपने पास, यहाँ पे जो पहुंचा फिल्ट्रेट जो पहुंचा वो कितना है, 125 ml। और ये पर मिनट चल रहा है सब कुछ, कार्डियक आउटपुट पर मिनट होती है, तो सब कुछ क्या चल रहा है, पर मिनट चल रहा है, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन पूछना चाहिए कि एक मिनट में अगर 125 ml फिल्ट्रेट बनता है तो एक दिन में कितना सारा बन जाएगा। तो एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है एक दिन में 180 लीटर, 180 लीटर तक बन जाएगा। बट, बट हमारा यूरिन जो आता है वो बिल्कुल कम आता है ना, 180 लीटर यूरिन तो नहीं आता ना। तो वो क्या होता है, वो होता है रीअब्जॉर्प्शन की वजह से, है ना। वो क्या है, मैक्सिमम वाटर जो है रीअब्जॉर्ब कर लिया जाता है। और क्या क्या होता है रीअब्जॉर्प्शन में, ये हम आगे देखते हैं। अब देखो अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हमने कर लिया, अब हम करने वाले हैं रीअब्जॉर्प्शन। रीअब्जॉर्प्शन कहां कहां पे किस चीज की होगी, पूरा एनसीईआरटी मैंने यहाँ पे चिपका दिया, ठीक है। ये है अपना पीसीटी यानी प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ये है लूप ऑफ हेनले, और ये है डीसीटी डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और ये है कलेक्टिंग डक्ट। पीसीटी में देखो बिल्कुल मैं जो जैसे जैसे क्वेश्चन बनेंगे वही आपको बताता जाऊंगा, ठीक है। सबसे मैक्सिमम, मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन कहां पे होती है, पीसीटी में होती है ना। 70 टू 80% इलेक्ट्रोलाइट्स एंड वाटर की क्या है रीअब्जॉर्प्शन यहीं पे हो जाती है पीसीटी में। और क्या होती है यहाँ पे देखो, सोडियम, ग्लूकोज और अमीनो एसिड की पीसीटी में एक्टिव, एक्टिव रीअब्जॉर्प्शन होगी, और यूरिया की कैसी पैसिव होगी, ये याद रखना है, ठीक है। और लूप ऑफ हेनले की बात करें तो यहाँ वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट्स की रीअब्जॉर्प्शन होती है, और कैसे होती है, असेंडिंग लिम्ब में कैसे होगी, डिसेंडिंग में कैसे होगी, वो आगे मैं काउंटर करंट में आपको बताऊंगा, वहां बिल्कुल अपना बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और क्या है, एक बात ध्यान रखनी है, एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, क्वेश्चन आ जाए अगर, मिनिमम रीअब्जॉर्प्शन कहां होती है, मिनिमम रीअब्जॉर्प्शन होती है ascending limb of loop of Henle. देखो क्वेश्चन आई मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन तो आंसर क्या जाएगा, पीसीटी जाएगा, और minimum reabsorption ascending limb of loop of Henle. और डीसीटी में किसकी रीअब्जॉर्प्शन, वही सॉल्ट हमने, सोडियम है, सॉल्ट है, वाटर है, बाइकार्बोनेट आयन है ना, sodium ion water bicarbonate ion, कुल मिला के वही है सॉल्ट आयन वाटर यही सब। और कलेक्टिंग डक्ट में इसकी वाटर एंड सॉल्ट है ना, ये अपना ये अपना उसमें कवर हो जाएगा, ये काउंटर करंट मैकेनिज्म में लूप ऑफ हेनले वाला, इसकी आप टेंशन मत लो, ठीक है। रीअब्जॉर्प्शन के बाद अपना तीसरा काम क्या था, ट्यूबुलर सिक्रेशन। तीसरा काम अपना था ट्यूबुलर सिक्रेशन। देखो ट्यूबुलर सिक्रेशन में क्या है, फिर से वही PCT, loop of Henle, DCT, collecting duct. Loop of Henle के बारे में इतना कुछ लिखा नहीं हुआ ट्यूबुलर सिक्रेशन में, तो मैं अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी ही चल रहा हूं, ठीक है। देखो इसकी सिंपल सी मैं आपको ट्रिक बताता हूं, सिंपल सी ट्रिक बताता हूं। पीसीटी में हेमंत कुमार अमोनिया, पीसीटी में हेमंत कुमार अमोनिया, ठीक इसकी तरह डीसीटी में क्या हो जाएगा, हेमंत कुमार अमोनिया, हेमंत कुमार अमोनिया, ठीक है। और कलेक्टिंग डक्ट में क्या है, अमोनिया कट जाएगा, सिर्फ रह जाएगा हेमंत कुमार, सिर्फ रह जाएगा हेमंत कुमार, है ना। H प्लस आयन है, पोटेशियम आयन और क्या है, अमोनिया, है ना, हेमंत कुमार अमोनिया। और कलेक्टिंग डक्ट में खाली और खाली क्या है, सिर्फ और सिर्फ हेमंत कुमार, ठीक है।
वाले हैं काउंटर करंट मैकेनिज्म। देखो अगर आपको ये दो ग्लास का सिस्टम समझ में आ गया तो समझ लो आपका काउंटर करंट खत्म, ठीक है। देखो ये दो ग्लास हैं, बिल्कुल सेम है, ए एंड बी, और इनमें सेम अमाउंट में पानी भरा है, सेम अमाउंट में पानी भरा है, मतलब सॉल्वेंट दोनों में बिल्कुल सेम है। और रेड कलर का क्या है, नमक। मान लो इसमें इतना थोड़ा सा नमक डाला है और इसमें हमने बहुत ज्यादा नमक डाल दिया, तो इतनी बातें तो सबको क्लियर होनी चाहिए कि इसमें सॉल्यूट जो है वो कम है, इसमें सॉल्यूट ज्यादा है। तो जिसमें सॉल्यूट ज्यादा है उसकी क्या है, कंसंट्रेशन भी ज्यादा है, मतलब यहां पे बी ग्लास की कंसंट्रेशन ज्यादा है। इतनी बातें क्लियर है। अब देखो अगर मैं एक काम करूं, दोनों ग्लास को सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन से अगर जोड़ दूं तो पानी की मूवमेंट कैसे होगी? तो पानी की मूवमेंट सिंपल है कि लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ, लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ पानी की मूवमेंट होगी। और इसी को घुमा फिरा के क्या बोलते हैं, ऑस्मोसिस बोलते हैं, ठीक है। बिल्कुल क्लियर है ना ये। अब चलते हैं अपने Biology के डायग्राम की तरफ। अब देखो एनसीईआरटी में कुछ ऐसा डायग्राम दिया हुआ है, ये अपना क्या हो जाएगा, इधर पीसीटी हो जाएगा, ये अपना लूप ऑफ हेनले, ये डीसीटी और ये कलेक्टिंग डक्ट, और ये रेड कलर में क्या है, वासा रेक्टा, ठीक है। और जो ये 300, 400, 600, 800, 1000 इधर भी इसमें वासा रेक्टा में भी लिखे हुए हैं, ये क्या है? तो हमने जो अभी ग्लास का एग्जांपल किया था, जो ग्लास में जो नमक था, सिंपली ये वो नमक है, ठीक है। ये सिंपली सोल्यूट को शो कर रहा है कि जैसे मान लो यहाँ पे ये 300 है और यहाँ पे 800 है, तो इसका कहने का मतलब ये है कि 800 वाली जगह पे सोल्यूट की अमाउंट ज्यादा है, है ना, ठीक है। सेम इसमें भी ऐसे ही है कि यहाँ पे 600 है, यहाँ पे 1000 है, तो इसका कहने का मतलब ये है कि इस पोजीशन पे सोल्यूट की अमाउंट ज्यादा है, इस पे कम है, ठीक है। और फ्लूइड का फ्लो देख लेते हैं, ये फ्लूइड का फ्लो है, इसमें फ्लूइड ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ठीक है। और वासा रेक्टा में बिल्कुल इसके ऑपोजिट ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, ठीक है। अब एक वर्ड आता है काउंटर करंट। काउंटर करंट किस चीज के लिए यूज हो रहा है? देखो इसके दो लिम्ब है, लूप ऑफ हेनले के दो लिम्ब है, ये और ये, दोनों में आप अगर देखो तो फ्लूइड का फ्लो ऑपोजिट है, इसमें नीचे की तरफ जा रहा है और इसमें ऊपर की तरफ जा रहा है, दोनों में क्या है, ऑपोजिट। और इधर वासा रेक्टा में भी अगर आप देखो, ये इसका एक लिम्ब, ये दूसरा लिम्ब, इसमें फ्लूइड ऊपर की तरफ जा रहा है, इसमें नीचे की तरफ जा रहा है, मतलब इसके भी दोनों लिम्ब में क्या है, फ्लूइड का फ्लो ऑपोजिट है। तो दो लिम्ब में, दो लिम्ब में फ्लूइड का फ्लो अगर ऑपोजिट हो, उसी के लिए हम वर्ड यूज कर रहे हैं काउंटर करंट। एनसीईआरटी में साफ साफ लिखा हुआ है, ठीक है। अब बात करते हैं कि ये जो पूरा ये इतना ये मैकेनिज्म है, इसका उद्देश्य क्या है, इसका टारगेट क्या है। देखो यूरिन हमें चाहिए कंसंट्रेटेड, यूरिन हमें चाहिए कंसंट्रेटेड। क्यों चाहिए? क्योंकि हमें पानी और सॉल्ट की वेस्टेज नहीं करनी। मतलब यूरिन वैसे तो देखो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है ना 180 लीटर तक फॉर्मेशन होती है, पर उसमें से क्या होता है, पानी और सॉल्ट को अब्जॉर्ब कर लिया जाता है, है ना, ताकि पानी और सॉल्ट की वेस्टेज ना हो। हम ज्यादा से ज्यादा क्या करेंगे, जो यहां से ऐसे यूरिन जाएगा उसमें से ज्यादा से ज्यादा पानी और सॉल्ट को अब्जॉर्ब कर लेंगे। तो ये है अपना टारगेट, पानी और सॉल्ट निकालना है। अब एनसीईआरटी में एक लाइन लिखी हुई है, उसको याद रखना है सिर्फ, बाकी आपका पूरा काम हो जाएगा। एनसीईआरटी में क्या लिखा हुआ है कि मेनली ये काउंटर करंट मैकेनिज्म होता है, मेनली किसके थ्रू होता है ये, मेनली होता है यूरिया और NaCl के थ्रू। देखो कलेक्टिंग डक्ट से निकलेगा क्या, यूरिया, है ना। एक लाइन याद रखनी है कि ये मेनली यूरिया और NaCl के थ्रू कंडक्ट होता है, बस इतना सा आपको याद रखना है। कलेक्टिंग डक्ट से निकलेगा यूरिया और यहां से क्या निकलेगा, NaCl, यहां से निकलेगा NaCl, ये इधर भी ऐसे भी निकलेगा NaCl, NaCl। अब देखो क्या होगा, अब क्या होगा, देखो यहां NaCl निकल गया। अब क्या होगा, ये NaCl इस वासा रेक्टा में पहुंच जाएगा, इस वासा रेक्टा में पहुंच जाएगा, ये भी इधर से ऐसे आके इस वासा रेक्टा में पहुंच जाएगा। तो आप अब एक बात गौर करो, देखो यहां पे वासा रेक्टा देखो तीन सौ, 300 इसकी कंसंट्रेशन, हम सिंपली सोल्यूट की कंसंट्रेशन देख रहे हैं। अब इसको सोल्यूट मिलता जा रहा है, मतलब NaCl इसको मिलता जा रहा है, तो इसकी 300, 400, 600, 800, 1000, 1200 इसकी कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही है, क्योंकि ये NaCl इसमें घुसता जा रहा है, NaCl इसमें घुसता जा रहा है, मतलब सोल्यूट की कंसंट्रेशन इसमें बढ़ती जा रही है। ठीक है, देखो ये बढ़ रही है। अब क्या होगा, देखो इस कंडीशन पे यहां बढ़ रही थी, यहां मैक्सिमम थी, फिर इसकी घटनी स्टार्ट हो गई। घटनी कैसे स्टार्ट हुई, देखो अब इसमें सोल्यूट ज्यादा है, इसमें सोल्यूट ज्यादा है, तो क्या होगा, उसको बैलेंस करना है, है ना। वो बैलेंस हमने ग्लास को जोड़ा था ना, तो क्या होगा, उस सोल्यूट को, उस सोल्यूट की वजह से यहां से पानी निकलेगा, यहां से पानी निकलेगा उस सोल्यूट की वजह से, है ना। हमने किया था ना, लो कंसंट्रेशन से हाई कंसंट्रेशन की तरफ पानी की मूवमेंट होगी और ये पानी इसमें घुसेगा, पानी इसमें घुसेगा, यहां से पानी निकलेगा, पानी इसमें घुसेगा। अब देखो यहां पे, यहां पे 1200 सोल्यूट था, अब इसको पानी मिलता जा रहा है, मतलब कंसंट्रेशन फिर से कम होती जा रही है, 1000, 800, 600, 400, 300। तो इसका समझ में आ गया। और अब इसका देखते हैं, देखो यहां पे थी क्या थी, 300 थी कंसंट्रेशन, ठीक है, 300 थी कंसंट्रेशन, और इसका क्या निकल गया, पानी निकल गया, पानी निकल गया, पानी निकल गया, मतलब सोल्यूट की कंसंट्रेशन ज्यादा होती जा रही है, सोल्यूट की कंसंट्रेशन ज्यादा होती जा रही है, यहां पे मैक्सिमम होगी 1200, है ना। पानी निकलेगा, सोल्वेंट निकलेगा तो कंसंट्रेशन बढ़ेगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। और अब इधर क्या हुआ, देखो इधर ये मैक्सिमम कंसंट्रेशन थी इसकी, अब इससे क्या निकल रहा है, ये NaCl निकल रहा है, NaCl निकल रहा है। अब इसका सोल्यूट निकलेगा तो इसकी कंसंट्रेशन फिर से घटेगी, सिंपल सी बात है ना। सोल्यूट निकलेगा मतलब NaCl निकलेगा तो इसकी कंसंट्रेशन फिर से कम हो रही है ना, 900, 600, 400, 300, है ना। तो अब देखो इसका रिजल्ट क्या हुआ, हमने NaCl को भी यहां अपनी ब्लड में ले लिया और पानी को भी ब्लड में ले लिया, मतलब हमने रीअब्सॉर्ब कर लिया, हमने वेस्ट होने से बचा लिया। तो ये पूरा मैकेनिज्म कुछ ऐसे है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
अब नेक्स्ट हम करने वाले हैं मिक्सचुरेशन। देखो मिक्सचुरेशन का सीधे सीधे भाषा में अगर मैं बताऊं तो मतलब क्या होता है, process of release of urine, ठीक है। यूरिन के रिलीज होने की प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, मिक्सचुरेशन। देखो सिंपल सी बात है, यहां से यूरिटर आने थे, यहां से यूरिटर आने थे, और ये क्या था फिर अपना यूरिनरी ब्लैडर था। मतलब इसमें अपना इस टैंक है अपना, ये टैंक में क्या है, यूरिन इकट्ठा हो जाएगा, यूरिन एक तरीके से यहाँ पे इकट्ठा हो जाएगा। और यूरिन को अब बाहर कहाँ से जाना है, यूरिथ्रा के थ्रू यहाँ से जाना है। बट यहाँ पे क्या लगा हुआ है, एक तरीके का ये लगा लो छोटा सा गेट लगा हुआ है, छोटा सा गेट जिसको हम बोलते हैं यूरिथ्रल स्फिंक्टर, जिसको हम बोलते हैं यूरिथ्रल स्फिंक्टर, ठीक है। अब ये पूरी प्रोसेस चलेगी कैसे और इसमें से क्या पॉसिबल क्वेश्चन बन सकता है, मैं आपके पूरा क्वेश्चन ही बता दूंगा, ठीक है। पहले थोड़ा समझ लेते हैं। देखो यहाँ पे क्या है, यूरिन फिल हो गया, यहाँ यूरिनरी ब्लैडर में क्या है, पूरे में यूरिन फिल हो गया। अब यूरिन इसमें फिल होगा तो सिंपल सी बात है, इसकी दीवारों पे क्या पड़ेगा, असर पड़ेगा, थोड़ा सा खिंचाव पड़ेगा, थोड़ी सी क्या होगी इसकी वॉल्स की, यूरिनरी ब्लैडर की वॉल्स की क्या होगी, थोड़ी सी स्ट्रेचिंग होगी। तो इसकी वॉल्स की स्ट्रेचिंग जब होगी तो सिग्नल किधर जाएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे सिग्नल जाएगा। क्या सिग्नल जाएगा कि भाई अपना टैंक भर चुका है, इसको खाली करने की आवश्यकता है। तो सीएनएस क्या बोलेगा कि ठीक है भाई खाली करने की जरूरत है तो मैं सिग्नल भेज रहा हूं, तुम इसको खाली कर दो, ठीक है। इसने सिग्नल भेज दिया कि खाली कर दो, मेरी तरफ से परमिशन ग्रांटेड है, ठीक है। अब परमिशन यहां से आ जाएगी तो इधर क्या होगा, देखो अब इसको इमेजिन करो कि ये एक बलून का, ये एक बलून की ओपनिंग है, है ना। आपने क्या किया, एक गुब्बारे में पानी भर दिया और ये उसकी ओपनिंग है ना, जहां से आपने पानी भरा ये उसकी ओपनिंग है और ये अपना गुब्बारा है, हाँ। और उसकी ओपनिंग में से आपको पानी निकालना है तो आप क्या करोगे, यहां से उस गुब्बारे को ऐसे प्रेस कर दोगे। मतलब क्या कहना चाहता हूं कि यूरिनरी ब्लैडर की जो मसल्स हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी। क्यों कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी, क्योंकि ये जो चीज है ना यूरिनरी ब्लैडर, ये जो अपना बलून है, गुब्बारा है, टैंक है, इसको हमें क्या करना है, ऐसे करना है, प्रेस करना है, इसको कॉन्ट्रैक्ट करना है। तो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो फ्लूइड इधर की तरफ क्या होगा, एक तरीके से प्रेशर की तरफ जाएगा, है ना, प्रेशराइज होगा इधर जाने को। और क्या होगा, यूरिथ्रल स्फिंक्टर जो अपना छोटा सा गेट हमने बताया था वो खुल जाएगा ना, वो खुल जाएगा एक तरीके से, वो रिलैक्स करेगा, वो रिलैक्स करेगा तो यहां से ये हट जाएगा, गेट खुल जाएगा और यूरिन बाहर आएगा। तो अब क्वेश्चन पूछे जाने लायक बात यहां पे क्या है, सिंपल सी बात है, आप कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स में यहां गलती कर जाओगे, कंफ्यूज हो जाओगे। तो ये याद रखना है ना। सिंपल सा हमने लॉजिक किया कि हमने इस टैंक को दबाया और इस गेट को खोल दिया, सिंपल ऐसे याद रखना है कि यूरिनरी ब्लैडर की जो मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, कॉन्ट्रैक्ट करेंगी, है ना, तभी तो ये गुब्बारा दबेगा। और यूरिथ्रा जो ये छोटा सा गेट था, यूरिथ्रल स्फिंक्टर था, ये रिलैक्स कर जाएगा, खुल जाएगा, है ना। यही क्वेश्चन बनने लायक बात है, एनसीईआरटी में लिखी हुई है, ठीक है। अब यहां पे कुछ डाटा है इसके जो मिक्चुरेशन वाले पैरा में ये आपको याद रखना ही पड़ेगा। याद करना ये वैसे बिल्कुल ईजी है कि एक दिन में पर डे कितना यूरिन आता है, one to one point five litre, एक से डेढ़ लीटर यूरिन की फॉर्मेशन होती है एक दिन के अंदर। और पीएच ऑफ यूरिन कितनी होती है, पीएच ऑफ यूरिन होती है सिक्स होती है ना, स्लाइटली एसिडिक साइड होता है, स्लाइटली एसिडिक, ठीक है। और कलर कैसा होता है यूरिन का, लाइट येलो होता है, ये सबको पता ही है, वैसे बातें जनरल सी है, इन जनरल बातें, ठीक है। और यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है याद रखने लायक, इस पे स्टार लगा लो, ये आपको याद रह जाएगा, मेरे को अच्छे तरीके से पता है, पर ये आप भूल जाओगे कि एक दिन में यूरिया, एक दिन में यूरिया कितना, 25 से 30 ग्राम, 25 टू 30 ग्राम यूरिया एक्सक्रीट होता है एक दिन के अंदर, ठीक है। अब देखो हमने यूरिन पढ़ा कि यूरिन का कलर कैसा है, यूरिन की पीएच कैसी है, हमने मतलब कुल मिला के हम क्या कर रहे हैं, यूरिन का एनालिसिस कर रहे हैं ना, कि यूरिन में क्या क्या आ रहा है, क्या क्या नहीं आ रहा है, क्या क्या कम आ रहा है, क्या क्या ज्यादा आ रहा है। तो यूरिन के एनालिसिस के बेस पे उसी मिक्सचुरेशन वाले पहरा में ही दिया हुआ है कि यूरिन का एनालिसिस करके हम बहुत सारे मेटाबॉलिक डिजीज या मेटाबॉलिक डिसऑर्डर को हम पता लगा सकते हैं कि बंदे में कौन सी बीमारी चल रही है ना। और उसी में एग्जाम्पल किसका दिया हुआ है, डायबिटीज मिलाइटस, है ना। हम डायबिटीज मिलाइटस का पता लगा सकते हैं किसी इंसान के यूरिन को एनालाइज करके, है ना। अब आपको पूछना चाहिए कि, कि ऐसा क्या उसके यूरिन में मिलेगा कि हम बोल दें कि किसी इंसान को डायबिटीज मिलाइटस है। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर, अगर किसी इंसान के यूरिन में क्या है, ग्लूकोज है, हाँ ग्लूकोज है या कीटोन बॉडी है ना, ग्लूकोज और दोनों है, ये दोनों मिलेंगे आपको, ये दोनों मिलेंगे, ग्लूकोज भी मिलेगा और कीटोन बॉडी भी किसी इंसान के यूरिन में अगर मिलते हैं तो हम इजीली बोल सकते हैं कि उसको डायबिटीज मिलाइटस नाम की बीमारी है, है ना। देखो ग्लूकोज इन यूरिन को क्या बोलते हैं, ग्लाइकोज यूरिया, है ना, और कीटोन बॉडी इन यूरिन को कीटोन यूरिया। देखो सिंपल सी बात है, ये ग्लाइको ग्लूकोज के लिए आ गया और यूरिया ये अपना यूरिन के लिए, कीटोन आ गया कीटोन बॉडी के लिए, यूरिया यूरिन के लिए, इतनी बातें सिंपल है, ठीक है। अब आगे एक टॉपिक क्या कहता है, एक्सक्रीशन अदर देन किडनी। देखो हम अभी पूरे चैप्टर में क्या पढ़ रहे हैं कि किडनी क्या कर रही है, वेस्ट मटेरियल को एक्सक्रीट कर रही है, बट बट यहां पे किडनी के अलावा भी कुछ ऐसे ऑर्गन्स हैं, कुछ ऐसी सेल्स हैं या टिश्यू हैं जो एक्सक्रीशन परफॉर्म करते हैं। कौन से कौन से दिए हुए हैं, पूरा एनसीईआरटी को कॉपी पेस्ट यहां पे किया हुआ है मैंने, है ना, उसी को हम करेंगे। लंग्स हैं, लीवर है, स्वेट ग्लैंड्स है, सिबेशियस ग्लैंड्स है, ठीक है। लंग्स में क्या दिया हुआ है कि CO2, देखो सिंपल सी बात है, हमें पता है लंग्स क्या करते हैं, CO2 का एक्सक्रीशन करते हैं, CO2 को बाहर निकालते हैं। तो कितनी, 200 ml CO2 पर मिनट, 200 ml CO2 पर मिनट इतनी बाहर निकालते हैं, और थोड़ा बहुत पानी भी लंग्स बाहर निकालते हैं। और लीवर के बारे में क्या दिया हुआ है, बाइल। देखो सिंपल सी बात है, हमें क्या पता है बाइल क्या होता है, बाइल कहाँ बनता है, लीवर ही तो बाइल बनाता है, और स्टोर कहाँ होता था, गोल ब्लैडर में अपना। तो हमें इतनी बात पता है कि बाइल की फॉर्मेशन कौन करता है, लीवर। तो थोड़ा बहुत बाइल क्या है, डाइजेस्टिव वेस्ट के साथ बाहर एक्सक्रीट हो जाता है ना, डाइजेस्टिव वेस्ट डाइजेस्टिव सिस्टम में तो पढ़ते हैं, जब डाइजेशन होगी वहां पे बाइल आएगा, इंटेस्टाइन में आएगा, ड्यूडेनम में आएगा, तो थोड़ा बहुत डाइजेस्टिव वेस्ट के साथ वो वेस्ट हो जाता है, अपना एक्सक्रीट हो जाता है। और स्वेट ग्लैंड्स की बात करें तो आपको पता ही है स्वेट ग्लैंड्स क्या है, पसीने आते हैं तो पसीने में क्या क्या होगा, वाटर होगा और नमकीन पसीना, है ना, पसीने में क्या होता है, एनएसीएल होता है ना, वैसे किसी ने टेस्ट तो नहीं किया पर पता सबको है नमकीन पसीना, पसीना थोड़ा सा नमकीन सा होता है, ये सबको पता है, है ना। वाटर होगा, एनएसीएल होगा, यूरिया होगा, लैक्टिक एसिड होगा, तो ये पसीने के थ्रू एक्सक्रीट होता है। और क्या है sebaceous gland, sebaceous gland simply है ऑयल वाले ग्लैंड, ऑयल वाले है ना, स्टीरोल, इसमें सारी चीजें कैसी आएंगी, ऑयल के रिलेटेड आएंगे ना, तेल के रिलेटेड, स्टीरोल्स हो गए, वैक्सीज हो गए, हाइड्रोकार्बन्स हो गए थ्रू सीबम, है ना। आपने देखा होगा जब आप सुबह उठते हो तो जो जिनकी स्किन ऑयली होती है तो उनके ऐसे नाक पे ऑयली ऑयली सा होता है, आपने देखा भी है, टीवी में ऐड भी आती है, फेस वॉश की ऐड होती है, उसमें भी दिखाते हैं, ठीक है। अब लास्ट अपना चैप्टर का टॉपिक है, देखो इस चैप्टर में जितने भी हार्मोन दिए हुए ना, एडीएच या वैसोप्रेसिन, एएनएफ दिया हुआ है, वो अपन हार्मोन वाले चैप्टर में ही कवर करेंगे क्योंकि वहीं पे मजा आएगा, यहाँ पे ऐसे टच करने में मजा नहीं आएगा, वहीं पे एक्चुअल में कि कहाँ से सिक्रीट हुए, कैसे रिलीज हुए, वहाँ पे पूरा मजा आएगा, ठीक है। तो अभी करना क्या है इसमें, अपने को रास इसी चैप्टर में खत्म करना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे वो अच्छे से नहीं हो पाएगा, यहीं पे अपने को ये सही से समझना पड़ेगा रास, ठीक है। देखो सिंपल है ये, ये सिस्टम रास वाला सिस्टम, देखो रास होता क्या है, renin angiotensin aldosterone system, renin angiotensin aldosterone system, ठीक है। ये एक्टिवेट कब होता है, जब जीएफआर मतलब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट है ना, जीएफआर अपना कम हो जाता है, तो सिंपली हमें क्या करना है, जीएफआर को बढ़ाना है। हमें क्या करना है, जीएफआर को बढ़ाना है। अब बढ़ेगा कैसे, देखो जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल क्या करेंगी, रेनिन को सिक्रीट करेंगी। एक एक चीज है, पूरी एनसीईआरटी कवर हो जाएगी, इसको पकड़ के रखना। जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल क्या करेंगी, रेनिन को रिलीज करेंगी। अब रेनिन क्या करेगा, एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिनोजन वन में कन्वर्ट कर देगा, ठीक है। अब आपका क्वेश्चन होना चाहिए कि ये एंजियोटेंसिनोजन कहां से आया, किसने इसको बनाया, तो इसको बनाता है कौन, लीवर इसको बनाता है। तो दो क्वेश्चन यहां पे बहुत अच्छे बन जाते हैं कि रेनिन को कौन बनाता है, जक्स्टा ग्लोमेरुलर सेल्स बनाती हैं, और एंजियोटेंसिनोजन को कौन बनाता है, लीवर बनाता है। तो रेनिन क्या करेगा, एंजियोटेंसिनोजन को एंजियोटेंसिनोजन वन में कन्वर्ट कर देगा। अब एंजियोटेंसिनोजन वन जो है ये टू में कन्वर्ट हो जाएगा। अब टू क्या करेगा, टू दो काम अपने करेगा, दो काम करेगा, क्या क्या, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन करेगा। अब वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन मतलब ब्लड वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट कर देगा। अब ब्लड वेसल जब कॉन्स्ट्रिक्ट होंगी तो उनमें क्या है, अपना वो ब्लड फ्लो बढ़ेगा, ब्लड प्रेशर बढ़ेगा ना, अपना जीएफआर उससे बढ़ जाएगा, ठीक है। और टू क्या, दूसरा काम इसका क्या है, रिलीज ऑफ एल्डोस्टेरोन, एल्डोस्टेरोन का रिलीज कराएगा। इसका वैसे एल्डोस्टेरोन का असली फंक्शन अपने को हार्मोन वाले चैप्टर में ही समझ आएगा, पर इतना सा यहां पे याद रख लो कि एल्डोस्टेरोन क्या करता है, सोडियम और वाटर की अब्जॉर्प्शन कराता है। तो जब अब्जॉर्प्शन कराएगा तो देखो सॉल्यूट है, सोडियम क्या है, सॉल्यूट है, सॉल्यूट बढ़ेगा तो सॉल्यूट के पीछे पीछे पानी आएगा, पानी बॉडी में बढ़ेगा तो क्या है, अपना ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, जीएफआर बढ़ेगा। और सेम है वाटर आएगा, वाटर जब बॉडी में बढ़ेगा तो अपना जीएफआर बढ़ जाएगा। डिसऑर्डर्स, डिसऑर्डर कौन से कौन से, यूरीमिया। यूरीमिया का मतलब है, देखो सिंपल सा है, यूरीमिया का मतलब है यूरिया इन ब्लड, ठीक है। अब यहाँ पे आप सबसे बड़ी गलती क्या करोगे, सबसे बड़ी गलती क्या करोगे, आप क्या लिख दोगे, यूरिया इन यूरिन। ये आप गलती करने वाले हो, और ये गलती आप क्यों करने वाले हो मैं बता देता हूँ। ये आप गलती करोगे इसकी वजह से कि ग्लूकोज इन यूरिन क्या था, glycosuria, ketone body in urine क्या था, कीटोनूरिया, और आप यहाँ क्या कर दोगे, यूरीमिया मतलब यूरिया इन यूरिन। यहाँ पे आप गलती करोगे, तो यहाँ पे ध्यान रखना है, है ना। और नेक्स्ट है रीनल फेलियर। रीनल फेलियर मतलब नाम से ही पता लग रहा है, रीनल मतलब किडनी और उसकी किडनी का फेलियर, ठीक ठीक बात है, है ना। और रीनल फेलियर का इलाज क्या है, सिंपल सी बात है, किसी की किडनी खराब हो गई तो उसकी नई किडनी चढ़ानी पड़ेगी कहीं से लेके, मतलब ट्रांसप्लांट करवाना पड़ेगा। नेक्स्ट है रीनल कैलकुलाई। रीनल कैलकुलाई में क्या है, स्टोन बन जाता है किडनी में, पत्थर बन जाते हैं, बोलते हैं ना पथरी बन गई, पथरी बन गई। तो पथरी क्या होती है, वो पत्थर क्या होते हैं, वो ऑक्सलेट्स, ऑक्सलेट्स के क्या है, वो सॉल्ट्स होते हैं कुछ तरीके से, वो सॉल्ट उसमें जम जाते हैं, पत्थर जैसे स्टोन से बन जाते हैं ना। ऑक्सलेट यहाँ पे एक याद रखने वाली चीज है, ऑक्सलेट, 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 तीन बार मैंने रिपीट किया, ठीक है। ऑक्सलेट के क्या है, वो स्टोन बनेंगे, स्टोन ऑफ क्रिस्टलाइज्ड सॉल्ट है ना। सॉल्ट कौन से है, ऑक्सलेट सॉल्ट है, है ना, ऑक्सलेट यहाँ पे याद रखना है। नेक्स्ट है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस। देखो जहां भी आइटिस वर्ड आ जाना, आइटिस मतलब इन्फ्लामेशन, आइटिस का मतलब है इन्फ्लामेशन, ठीक है। तो inflammation of glomeruli of kidney, देखो ग्लोमेरुलो मतलब ग्लोमेरुलस की क्या हो रही है, इन्फ्लामेशन हो रही है, ठीक है। तो इस तरीके से बहुत आसान तरीके से अपने यह चैप्टर खत्म हुआ। मिलते हैं नई वीडियो में नए चैप्टर के साथ। Thank you.